नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे एक नए वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं ओबीसी का रिजेक्शन के बारे में। अगर दोस्तों आपने ओबीसी प्रमाण पत्र के लिए आवेदन किया है और आपको मेल या मैसेज के थ्रू ऐसा बताया गया है कि आपका आवेदन रिजेक्ट कर दिया गया है, जांच में उसको रिजेक्ट कर दिया गया, तो उसे कैसे सुधारें, उस प्रॉब्लम को कैसे दूर करें और अपना ओबीसी प्रमाण पत्र कैसे बनावें। जैसा कि दोस्तों हमने कुछ दिन पहले वीडियो डाला था ओबीसी प्रमाण पत्र कैसे बनाएं, वो भी भारत सरकार वाला, जो भारत सरकार मतलब पूरे सेंट्रल लेवल पे जो वैलिड होता है, उसके बारे में हमने वीडियो बना के बताया था और उस वीडियो पे अच्छा खासा व्यू जा रहा है। आप लोगों ने बहुत सपोर्ट किया, अपना प्यार दिखाया, उसके लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। बट दोस्तों उसमें कुछ ऐसे भी कमेंट आ रहे हैं कि किन्हीं लोग का रिजेक्ट हो गया, उन्होंने अप्लाई किया बट रिजेक्ट हो गया, तो उस प्रॉब्लम को कैसे दूर करें इस वीडियो में आज जानेंगे हम दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि आपको दिख रहा होगा साइड में स्क्रीन पर हमने एक स्क्रीनशॉट लगाया है। एक मेल हमारे पास भी आया था, हमने भी ओबीसी प्रमाण पत्र बनाने के लिए आवेदन दिया था और वो रिजेक्ट हो गया। तो होता है दोस्तों, हम सभी इंसान हैं, इंसान से गलतियां होती हैं। तो दोस्तों आज जानेंगे क्या कारण था कि रिजेक्ट हो गया, क्या क्या कारण हो सकता है कि ओबीसी हमारा रिजेक्ट हो सकता है दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहला बात जान लीजिए कि आपको उसमें ओबीसी जब बनाते हैं सेंट्रल लेवल का, तो उसमें जो जो दस्तावेज मानता है, जैसे कि जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र और एक आपका वैलिड आईडी कार्ड मानता है, ये चार चीज़ देना पड़ता है। तो आपको जाति कितना भी पुराना हो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। आवासीय आपका कितना भी पुराना हो चलेगा, बट दोस्तों आय आपका वन ईयर के अंदर का होना चाहिए। यदि एक साल से पुराना आय आपका है तो वो दोस्तों रिजेक्ट कर दिया जाएगा। पहला कारण यह है कि आपका आय यदि वन ईयर से पुराना है तो वो रिजेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों दूसरा कारण यह है कि अगर आपके आय में कुछ और अमाउंट लिखा हुआ है और आप ओबीसी बनाते टाइम कुछ और अमाउंट भर दिए, जैसे मान लीजिए आपके आय प्रमाण पत्र बना हुआ है वन लाख का या नब्बे हज़ार का बना हुआ है और आप ओबीसी प्रमाण पत्र में सत्तर हज़ार डाल दिए या साठ हज़ार आय में डाल दिए, या आपका आय बना हुआ है नब्बे हज़ार का और ओबीसी प्रमाण पत्र में एक लाख का डाल दिए, मतलब न ज़्यादा होना चाहिए न कम होना चाहिए। आपका जो भी डिटेल्स जाति आवासीय आय में दिया हुआ है पहले से, सेम सेम वही डिटेल्स दोस्तों आपको ओबीसी प्रमाण पत्र बनाते समय फिलअप करना है। कुछ भी डिटेल्स मिसमैच नहीं होना चाहिए। अगर आपका डिटेल्स ज़रा सा भी मिसमैच होता है तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा दोस्तों। ये दोस्तों मेन कारण हमारा है कि कोई भी इन्फॉर्मेशन गलत नहीं होना चाहिए तीनों एप्लीकेशन से, मतलब जो जाति और आवासीय और आय में आपने इन्फॉर्मेशन भरा है, सेम टू सेम इन्फॉर्मेशन आपको ओबीसी में भरना होगा दोस्तों। और कोई भी डॉक्यूमेंट आपको छोड़ना नहीं है, जाति आवासीय आय तीनों अपलोड करना है। और आईडी कार्ड में आप आधार कार्ड या पैन कार्ड भी अपलोड कर सकते हैं, कुछ भी आप जो भी अपना आईडी कार्ड है आप वहाँ अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपको दिख रहा है जो स्क्रीनशॉट, हमने भी गलती किया था और दोस्तों तो मेरा जो रिजेक्ट का मैसेज आया तो हमने क्या किया, पत, बताता नहीं है दोस्तों आपको मेल पे या मैसेज पे कि आपका क्या गलती है, किस कारण से रिजेक्ट हुआ है, बस आपको बता दिया जाएगा रिजेक्ट हो गया है दोस्तों। तो अगर आपका ब्लॉक नज़दीक है आप ब्लॉक पर जा सकते हैं। तो दोस्तों आप अपने ब्लॉक पे जाएं और वहाँ जो कर्मचारी होता है, जो ऑनलाइन करता है, चाहे ऑनलाइन जो रिजेक्ट करता है, सबमिट करता है, आपको मिल जाएगा। जो हमारा होता है काउंटर, काउंटर पर जाइए, मिलिए और बोलिए कि हमें मेल आया है रिजेक्ट का, रिजेक्ट क्यों किया है, तो बता देगा आपको रिजेक्ट क्यों किया गया है, आपको दिखा देगा। जैसे कि हम गए थे तो वहाँ पूछे उससे कि हमारा रिजेक्ट का मेल आया तो रिजेक्ट क्यों हुआ, किस कारण से रिजेक्ट हुआ, हमने सब सही से भरा था। तो उन्होंने बताया कि आपका आय प्रमाण पत्र में जो अमाउंट भरा हुआ है वो दूसरा है और जो आपने ओबीसी में अमाउंट भरा है आय में वो दूसरा है। दोस्तों सेम सेम अमाउंट नहीं मिल रहा था, दोनों में डिफरेंस था, तो बोला इस कारण से आपका रिजेक्ट हो गया है। उन्होंने एक और दिखाया प्रमाण पत्र कि देखिए एक और बंदे का रिजेक्ट हुआ है, इसने क्या किया था, ये लड़का था और वो लड़का था और उसने पति के नाम, जो हस्बैंड नेम होता है, पति के नाम में उसने अपने पिताजी का नाम डाल दिया था। हो सकता है मिस्टेक को पढ़ने में उसे पढ़ नहीं पाया अच्छा से, पति को पिता पढ़ लिया हो और पति में वो अपना पापा का नाम डाल दिया, जबकि लड़का तो पति होगा नहीं। वो ऑप्शन होता है फीमेल के लिए, जो शादीशुदा फीमेल है, महिला है, उनके लिए पति का नाम डालने के लिए उसमें ऑप्शन आता है। बट वो लड़का क्या किया, अपना पिताजी का नाम पति के नाम में डाल दिया, तो उसका भी रिजेक्ट हो गया। तो दोस्तों आपको फॉर्म भरते टाइम एक ध्यान जरूर देना है कि कोई भी इन्फॉर्मेशन गलत नहीं भरना है, सब ध्यान से बारीकी से सब पहले पढ़ लेना है, तब जाके आपको सबमिट करना है लास्ट में। अगर आपका एक भी इन्फॉर्मेशन गलती हुआ और वो पकड़ा गया तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा और आपका समय व्यर्थ चला जाएगा। और एक और दोस्तों प्रॉब्लम है कि बहुत लोग कहते हैं कि हमारा जो आय प्रमाण पत्र है, सॉरी जो ओबीसी प्रमाण पत्र है वो बहुत दिन बन रहा है। जैसा कि आपको इक्कीस दिन मानता है हमारा जो सॉफ्टवेयर है, जो वेबसाइट है, उस पर लिखा रहता है इक्कीस दिन, इक्कीस दिन चाहिए आय ये ओबीसी प्रमाण पत्र बनने के लिए। अगर आपको ज़रूरी जल्दी में है तो कैसे बनाएं उसको, तो उसके लिए दोस्तों आपको जाना पड़ेगा ब्लॉक पर। ब्लॉक में जाइए, कर्मचारी से मिलिए और बोलिए सर हमें अति आवश्यक है, हमें काम है, या कहीं सबमिट करना है, या जॉब में देना है, या फॉर्म भरने में देना है, तो बना देते हैं। ऐसा नहीं नहीं बनाएंगे, वो बना देंगे आपको चार से पाँच दिन के अंदर, वो चार पाँच दिन में बना देंगे दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही हम बताना चाह रहे थे कि बहुत लोग का ओबीसी रिजेक्ट हो रहा था, तो ओबीसी रिजेक्ट का कारण कैसे पता करें, तो आप जाके ब्लॉक में मिल सकते हैं। अगर आप ब्लॉक में नहीं मिल सकते हैं तो आप फिर से ओबीसी अप्लाई कीजिए और वो सही सही इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, कोई भी इन्फॉर्मेशन गलत नहीं होना चाहिए। आप सारे इन्फॉर्मेशन को ध्यान से भरिए, कोई भी इन्फॉर्मेशन गलत नहीं हो रहा तो आपका रिजेक्ट नहीं होगा। दोस्तों कहीं ना कहीं कुछ गलत होता है तभी रिजेक्ट होता है, बिना गलत हुए रिजेक्ट कोई नहीं करेगा। यदि सब सही रहेगा तो आपको बनकर तैयार होकर आपके मेल पे वो आ जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको अभी भी कोई शिकायत है, कोई प्रॉब्लम है, कोई कन्फ्यूजन है किसी भी प्रमाण पत्र के लिए, आय प्रमाण पत्र हो, आवासीय प्रमाण पत्र हो, जाति प्रमाण पत्र हो, ओबीसी हो, ईबीसी हो, कुछ भी प्रमाण पत्र लिए कोई कन्फ्यूजन है, एससी एसटी प्रमाण पत्र, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या आप हमें Instagram पे मैसेज कर सकते हैं, आपको रिप्लाई अवश्य दिया जाएगा। और दोस्तों हम प्रयास करेंगे अगले वीडियो में बताने के लिए आखिर अंतर क्या होता है, जैसे बहुत लोग कन्फ्यूजन ये होता है कि जाति प्रमाण पत्र क्या होता है, ओबीसी प्रमाण पत्र क्या होता है, फिर ईबीसी क्या होता है, फिर और एक तो फिर डीएम लेवल का अलग होता है, एसडीओ लेवल का होता है, सीओ लेवल होता है, आरओ लेवल होता है, ब्लॉक का होता है, प्रखंड का, क्या इतने सारे सब नाम हैं, क्या सेम है या अलग है, वो दोस्तों हम अगले वीडियो में कवर करेंगे, उसके बारे में बताएंगे आपको कि आखिर अंतर क्या है और आपको कब क्या बनवाना चाहिए और किसका कितना दिन वैलिडिटी होता है, आय का कब वैलिडिटी है, आवासीय कितना वैलिडिटी होता है, जातीय कितना वैलिडिटी होता है, ओबीसी कितना वैलिडिटी होता है, सारे को हम एक वीडियो में कवर करेंगे। अगले वीडियो में आपको मिल जाएगा ये वीडियो। तो आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह इंपॉर्टेंट वीडियो आपको हमेशा मिलता रहेगा। तो अगर वीडियो अच्छा लाइक जरूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा दोस्तों। Thank you, जय हिंद।